Assalamu alaikum for class. It's your science lecture. I hope you will be fine by the grace of Allah. बेटा हमने यूनिट टू स्टार्ट किया हुआ है। इसके हम हाफ रीडिंग कर चुके हैं, हाफ हम आज करेंगे। The name is food and balanced diet. Food and इस चैप्टर में हम अपने फूड ग्रुप्स जो हैं कुछ की रीडिंग कर चुके हैं, बाकी हम आज कंप्लीट करेंगे। जैसा कि फूड ग्रुप्स हमने स्टडी किए थे, carbohydrates, dietary fibre, proteins, fats, इनके हम रीडिंग कर चुके हैं। इसमें हमने अन, कुछ लाइंस को अंडरलाइन भी किया था जो कि इनके फंक्शंस थे। आज हम रीडिंग करेंगे बुक पेज 14 की, और इसमें हमारे टू जो हैं फूड ग्रुप्स रह गए हैं, वो हम कंप्लीट करेंगे। First is minerals. These are needed in small amounts by various parts of our body. जो मिनरल्स हैं वो हमारी बॉडी को लेस अमाउंट में रिक्वायर्ड होते हैं, और जो मिनरल्स के कुछ नेम्स हैं वो हैं iron, calcium, phosphorus, iodine and salts are some minerals that you need. ये कुछ मिनरल्स के नाम हैं जिनके हम हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है। अब हम देखते हैं मिनरल्स का हमारी बॉडी में फंक्शन क्या होता है। Calcium makes our bones and teeth healthy and strong. Calcium एक मिनरल है और इसका फंक्शन क्या है कि ये हमारी बोन्स को और हमारे टीथ को हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाती है। Dairy products are good source of it. आपको यहाँ पे पिक्चर्स में नज़र आ रही है, ये सारी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं। यहाँ पे कुछ फ्रूट्स भी प्रेजेंट हैं, एग्स भी हैं, vegetable, fruits, chocolates, butter, milk, ये सारी जो चीज़ें हैं ये ऐसे हमें मिनरल्स प्रोवाइड करती हैं जो कि हमारी बोन्स और टीथ को स्ट्रॉन्ग करती हैं। और इनकी हमें लेस अमाउंट में ज़रूरत होती है। आपको पता है कि हम डेली जो है इनकी स्मॉल क्वांटिटी में इनको यूज़ करते हैं, सम टाइम हम इन्हें डेली यूज़ नहीं करते। नेक्स्ट है vitamin. These are chemicals which your body needs in small amounts. Vitamins keep your bones and skin healthy. Vitamins का क्या फंक्शन है कि ये हमारी बोन्स और स्किन को हेल्दी रखते हैं और हमारी बॉडी को एक्टिव बनाते हैं। They help your eyesight, give you energy and prevent infections. Vitamins के क्या क्या फंक्शन है कि ये हमारी बोन्स और स्किन को हेल्दी बनाते हैं, हमारी आईसाइट को स्ट्रॉन्ग करते हैं, हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, हमें इन्फेक्शन से यानी जर्म से हमें प्रोटेक्ट करते हैं। They also help us wound to heal. अगर हमारी बॉडी में कहीं वाउंड हो जाए, कट लग जाए, तो ये उसको हील करने में, ज़ख़म को ठीक करने में बहुत जल्दी हेल्प करते हैं। We have vitamin A, B, C, D and K. हमारी बॉडी में जिन विटामिन्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है वो कौन कौन से हैं? Vitamin A, B, C, D and K. और आपको पता है कि सनलाइट में जब हम बैठते हैं सुबह सुबह जब सूरज निकलता है ना तो सनलाइट जब हमारी बॉडी पे पड़ती है तो हमारी स्किन में ऑटोमेटिकली कौन सा विटामिन बनता है? विटामिन डी और ये हमारी बोन्स को एक्टिव बनाता है और इसलिए विटामिन डी में की अगर किसी को ज़रूरत हो तो वो हम सनलाइट से भी ले सकते हैं। हमारी स्किन जो है, जब इसके ऊपर सनलाइट पड़ती है तो ये ऑटोमेटिकली विटामिन डी को बॉडी में प्रिपेयर करती है। अब हम देखते हैं कि विटामिन्स हमें किन किन फ्रूट चीज़ों से हासिल होती हैं। इसमें ब्राउन ब्रेड वेजिटेबल्स भी हैं, फ्रूट्स भी हैं, इसके अलावा सन सनलाइट से हमें विटामिन्स मिलते हैं। अब हम देखते हैं फूड पैरामिड। तो बच्चों, आपको डेली जो है वो नहीं पता होता कि डेली आपने क्या खाना है। समटाइम आप सारा दिन वेजिटेबल्स भी नहीं लेते, सारा दिन आप फ्रूट्स भी नहीं लेते। आप आप कैसे जो है डेली का अपना अरेंजमेंट करते हैं? ब्रेकफास्ट में अब ब्रेकफास्ट में आप लोग जो है नाश्ते में पराठा लेते हैं, एग लेते हैं, लंच में आप कोई डिफरेंट चीज़ लेते हैं, नाश्ते में सैंडविच भी आप लेते हैं और फ्रूट्स लेते हैं और डिनर में आप कोई डिफरेंट चीज़ लेते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि सुबह भी आपने पराठा खाया, लंच में भी आप पराठा खाएंगे और डिनर में भी आप पराठा खाएंगे। आप एक अरेंजमेंट बनाते हैं, एक अपना मेन्यू बनाते हैं जिसके अकॉर्डिंग आप डेली की फूड्स को अरेंज करते हैं। तो ये एक फूड पायरामिड है। इसमें आपकी फूड्स को जो है एक पिरामिड में शो किया हुआ है। इसमें आपको बताया गया है कि कौन सी फूड्स आपको बहुत ज़्यादा लेनी चाहिए और कौन सी कम लेनी चाहिए। तो हम जो डेली फूड्स लेते हैं उसमें ग्रेन्स ज़्यादा होते हैं, जैसे गंदम यानी आटा जो रोटी बनाते हैं हम, चावल वगैरह, और जो दालें हम यूज़ करते हैं, चने, ब्रेड, पोटैटोज़, ये सारी चीज़ें जो हैं ये हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, ऑलमोस्ट डेली यूज़ करते हैं, तो ये हमें ज़्यादा अमाउंट में लेनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये हमें हमारी बॉडी को कार्बोहाइड्रेट्स एनर्जी भी प्रोवाइड करते हैं और हमारी बॉडी को एक्टिव रखते हैं। इसके अलावा वेजिटेबल्स हैं, वेजिटेबल्स भी हमें ज़्यादा लेनी चाहिए क्योंकि ये हमारी बॉडी को डाइटरी फाइबर्स प्रोवाइड करते हैं, ये हमने रीडिंग में पढ़ा था। इसके अलावा फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स हमें ऑलमोस्ट थ्री लेने चाहिए, कोई से भी थ्री फ्रूट्स जो हैं वो हमें चूज़ करने चाहिए। फ्रूट्स जो है वो हमें शुगर प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा ये मीट एंड फ़िश, ये हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, ये हमें लेस अमाउंट में टू लेने चाहिए डेली या फिर इससे कम, इससे ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा ये डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स भी हमें लेस अमाउंट में लेनी चाहिए, डेली टू और लेस, इससे ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए। ये जंक फूड्स हैं जैसे कोल्ड ड्रिंक्स हैं, फ्राइज़ वगैरह होते हैं, तो ये बेटा ये हमारी बॉडी के लिए अच्छे नहीं होते, ये हमें बहुत कम अमाउंट में लेनी चाहिए। और ये एक जो है वो फूड पैरामिड है जो हमें बताता है कि हमें कौन सी फूड्स जो हैं वो ज़्यादा लेनी चाहिए और कौन सी फूड्स कम लेनी चाहिए। और इसके अलावा इस फूड पैरामिड में आप देखें कि यहाँ इस जो ये जो कॉलम है लाइन, इसमें सारी ग्रेन्स हैं, इस कॉलम में सारी वेजिटेबल्स हैं, इसमें फ्रूट्स हैं, चिकन, ब्रेड वगैरह डेयरी प्रोडक्ट्स हैं और ये जंक फूड्स हैं। इनको इस तरह पिरामिड की शक्ल में अरेंज किया हुआ है और इससे आपको हेल्प आउट किया हुआ है कि आपको कौन सी जो हेल्दी फूड्स हैं वो डेली लेनी चाहिए, कौन सी फूड ज़्यादा लेनी चाहिए और कौन सी फूड्स कम लेनी चाहिए। इसके अलावा क्या बेटा आपको हेल्दी रहने के लिए सिर्फ फूड्स लेनी चाहिए? क्या आप सिर्फ हेल्दी फूड लेंगे और इधर उधर फिरेंगे नहीं, आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे, पानी नहीं पिएंगे, तो क्या आप हेल्दी और एक्टिव रह सकेंगे? नो। तो हमें अपनी हेल्दी डाइट के साथ साथ हमें क्या करना चाहिए? प्योर वाटर लेना चाहिए। इसके साथ साथ हमें बॉडी को एक्टिव रखने के लिए एक्सरसाइज भी डेली करनी चाहिए। अब हम पढ़ते हैं कि वाटर हमें डेली कितना पीना चाहिए। तो all the system in your body need water to function. If you want your body to perform properly and efficiently, you need to drink plenty of fresh and pure water daily. आपको अपनी बॉडी को एफिशिएंट और एक्टिव रखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा पानी, फ्रेश और प्योर वाटर जो है वो डेली पीना चाहिए। Water carries all the materials to the cells of your body. आपको पता है हमारी बॉडी में जो सेल्स हैं, हमारा बॉडी का जो बिल्डिंग ब्लॉक सेल है, सेल में मटेरियल्स को बाहर लेके जाने के लिए, out of the cell and toward the cell लेके जाने के लिए वाटर जो है वो हेल्प आउट करता है। इसलिए हमें plenty of pure water daily लेना चाहिए। You should drink at least six to eight glasses. आपको याद होना चाहिए और आपने इसको फॉलो भी करना है कि हमें डेली कितने ग्लास ऑफ वाटर पीना चाहिए, सिक्स टू एट ग्लास। या आपने डेली जो है six to eight glass water जो है वो लेना है। नेक्स्ट है एक्सरसाइज। बैलेंस डाइट के और वाटर के साथ साथ हमें डेली एक्सरसाइज भी करनी चाहिए जो कि हमारी बॉडी को हेल्दी और एक्टिव रखती है। Exercise makes you feel good, it improve your blood circulation in and keeps the bones and muscles strong. So eat right. आपको क्या क्या करना चाहिए? ईट राइट, कि आपको अच्छा खाना खाना चाहिए। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, बहुत ज़्यादा पानी पीना चाहिए, pure water. Be active, exercise करनी चाहिए ताकि आप एक्टिव रहें। And live a healthy life. तो आप क्या करेंगे, आप एक हेल्दी लाइफ जो है वो स्पेंड करेंगे। अब आपको पता होना चाहिए कि हेल्दी लाइफ के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। Three things. First is the eat right, drink plenty of water, be active. Be active exercise है और आप क्या होंगे, हेल्दी और एक्टिव होंगे। नेक्स्ट लास्ट हमारा टॉपिक है कुकिंग एंड प्रिजर्विंग फूड। हम जो बैलेंस्ड डाइट बेटा लेते हैं उसको हम कुक भी करते हैं और उसको प्रिजर्व यानी महफूज भी करते हैं। आपको पता है कि कुछ फूड्स हम डेली कुक करते हैं और डेली खाते हैं और कुछ फूड्स हैं जो हम प्रिजर्व कर लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको कोई चीज़ ज़्यादा देर के लिए महफूज रखनी है तो आप उसको फ्रीज़र में रख, फ्रिज में रख लेते हैं, वो फ्रीज़ हो जाती है और आप डेली फिर जब आपका दिल चाहे आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
और कुक करने के लिए भी हम हीटिंग यूज़ करते हैं। इसके अलावा फूड्स को प्रिजर्व करने के लिए हम क्या करते हैं, फूड्स को फ्राई भी कर सकते हैं, बॉयल करते हैं, स्टीम करते हैं, बेक एंड उसको रोस्ट भी कर सकते हैं। जब हम कुक करते हैं फूड को तो कुकिंग से फूड जो है वो सॉफ्ट और टेस्टी हो जाती है। कुकिंग के बगैर अगर आप सपोज़ चिकन आप खाएं तो कुकिंग के बगैर वो अच्छा नहीं लगता, तो फिर जब आप उसको कुक कर लेते हैं, रोस्ट कर लेते हैं, तो वो सॉफ्ट भी हो जाता है और टेस्टी भी हो जाता है और उसको हमारी बॉडी इजीली डाइजेस्ट भी कर सकती है। कुकिंग किल्स द जर्म्स। इसके अलावा जो फूड्स में जर्म्स होते हैं वो भी किल हो जाते हैं जब हम फूड्स को कुक करते हैं, तो जर्म्स से भी हम प्रोटेक्ट हो जाते हैं। ओवर कुकिंग फूड, अगर आप फूड को बहुत ज़्यादा कुक करेंगे तो भी फूड जो है वो ख़राब हो जाएगी, वो जल जाएगी। तो फूड्स कैन बी फ्रोज़न और preserve to prevent them from spoiling. और फूड्स को हम प्रिजर्व भी कर सकते हैं ताकि हम उसको ज़्यादा देर तक सेव कर सकें और इस्तेमाल कर सकें। आज का लेक्चर हमारा यहाँ तक कंप्लीट है। आपने इसको अच्छी तरह से रीड रीड करना है और ये जो चीज़ें अंडरलाइन की हुई हैं इनको आपने अंडरलाइन भी करना है। वीडियो देखने के बाद आपने इसको लाइक भी करना है, शेयर करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। Thank you.